Hello students, R C I education hub Bansur की ऑनलाइन क्लास में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे रौद्र रस, जिसका स्थायी भाव होता है क्रोध। देखिए, इसकी सबसे पहले हम इसकी परिभाषा पढ़ेंगे। परिभाषा हम पढ़ने जा रहे हैं। रौद्र रस का स्थायी भाव क्रोध होता है, यह आपको पूर्व में बताया जा चुका है। विभाव, अनुभाव और संचारी भावों के मेल से अर्थात संयोग से वासना रूप में, इच्छा रूप में सामाजिकों के हृदय में, सामाजिकों का अर्थ है समाज में रहने वालों के हृदय में स्थित क्रोध स्थायी भाव आस्वादित होता हुआ, अर्थात स्थायी भाव क्रोध प्राप्त होता हुआ धीरे धीरे रौद्र अर्थात क्रोध में क्या हो जाता है, परिणत, बदल जाता है। वह कौन सा रस होता है? रौद्र रस होता है। इसका एक उदाहरण दिया गया आपके सामने। सबसे पहले उदाहरण को ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे। श्री कृष्ण ने सुन वचन अर्जुन क्रोध से, श्री कृष्ण के सुन वचन अर्जुन अर्जुन क्रोध से जलने लगे। सब शोक अपना भूल कर करतल युगल मलने लगे। संसार देखे अब हमारे शत्रु रण में मृत पड़े, करते हुए यह घोषणा वे हो गए उठकर खड़े। उस काल मारे क्रोध के तनुकाप ने उनका लगा, मानो हवा के वेग से सोता हुआ सागर जगा। मुखबाल रवि सभी लाल होकर ज्वात सा बोधित हुआ, प्रलार्थ उस उनके मिस वहां क्या काल ही क्रोधित हुआ। देखिए, श्री कृष्ण के यहाँ महाभारत से लिया गया है ये कि जब कौरव और पांडवों का युद्ध हो रहा था तो श्री कृष्ण के वचन सुनकर अर्जुन क्रोध से जलने लगे। अर्जुन के मन में क्रोध का भाव उत्पन्न हुआ। श्री कृष्ण की जो बातें थी वो अर्जुन को कड़वी लगी, अच्छी नहीं लगी। सब शोक, अर्जुन का जो शोक था, दुख था, वो उसने भुला दिया और अपने करतल यानी दोनों हाथ मलने लगे। संसार देखे अब हमारे शत्रु रण में मृत पड़े। अर्जुन कह रहा है कि संसार ये देखे कि हमारे जो शत्रु है कौरव, वो रणभूमि में, युद्ध भूमि में मरे पड़े हुए हैं, अर्थात हमने सभी को परास्त कर दिया है। यह घोषणा करते हुए अचानक उठ खड़े हुए। उस समय क्रोध के कारण उसका जो शरीर था वो कांपने लग गया। इस प्रकार कांप रहा था जैसे हवा के तीव्र वेग से सोता हुआ क्या जगा, सागर जगा। मुख बाल रवि, उसका जो मुख था वो बाल रवि सूर्य के समान था, सूर्य के समान लाल हो गया और वह ज्वात सा बोधित हुआ, प्रभावित हुआ। प्रलार्थ उनके मिस वहां क्या काल ही क्रोधित हुआ। उस समय अर्जुन की इस प्रकार की अवस्था थी, इस प्रकार की स्थिति थी जैसे साक्षात काल ही क्या हो रहा हो, क्रोधित हो रहा हो। R C education hub Bansur की ऑनलाइन क्लास में आपका हार्दिक स्वागत है।